पुर्देश के यूड़ों को बैराउज के अगराने में लग है, आरेसेक्ष में जाएगा, पटवारी की भर्ती में पांथ होगा, बांगी बेटे-बेटियों का नास होगा, ये शिवाज जिती निती है, पटवारी में परिशा, 14 लाग बच्चे बेठे, 14 लाग में से जो चैनिज हुए, बीजेपी के विधायक के कालेज के इतिनेंट हुए, आरेसेक्ष में जो जाता से इसके बच्चे हुए, बीजेपी के लिताओं के इस्तिलार हुए, खर्ती लिता पाट्टी के लोग जब निलाज शुजा पुराई करने आते हैं, ये ये क्यों नी बता पा कितनी ताकस न रणकत हैं कितनी मेहनद की थी उस कांट को ब्रागर करने आप पेसेट कोगों के हत्या कर दी आए तक जोशी निपक्टा गया किया और उपके बाद आपने कशी विस्तार अधिक आई लगाए तो सब जो बीजेपी आप रडेश अजेश्यों के आपको लगा द ग्स्षाप हो, Lufty निश्भक्स में रिड़न करके ऐसा क्यों है मेरा कुझेश एसै क्यों है मेरा शुरॉज एसे क्यों है मेरी सक्काः एशेख्भी शिवराज सब्सक्दा ये सब्सक्दार है शिवराज सिग्ने कि योजिना चलाई का हुज भ्लॉज आचलाय वर्डॉ पर चीटो जिनार विदादों में कुछ भी जरूबा शिवराज सिंकी ने अपने विदाइगाओं को कहा कि मेरी तरकश में भौव तीर है तुम तो सिर्फ पिदांग सब्धान गयान को शिवराज जी के तरकश में हो तीर है मैं आश्चेर में पढ़ गया कि घजानर में पेसा नहीं है और इनके तरकश में कीरत छोड़ेंगे किस पर तो इनके बच्चों के छोड़ने लगते हैं पुलेश को करता हैं पुझाने में लगते हैं कि प्रियंका गांदी अगर किसी को सब से जागा छोटे बाउद देता ल किसे इस भाव से की हमारे परिवार का आपके परिवार का साथी दिल्ली में गांदी परिवार इंद्रा गांदी की पोति और राहुल गांदी राजु गांदी की बेटी और राहुल गांदी की बाहर भ्रियंका गांदी हमारी नेता हमारी बड़ी बहर इस देश के लिए अ प्रिजेपी का विदाइक बढ़ जाएगा तो तभी नरेन मोदी के पास नी जा पाएगा विलान्चु प्रियंदिया गांजी के साथ बिलकस्तुरे देश में कांग्रेशन अपर्पर नहराएगा यह भाव रहां सब्सक्राइब करना चाहता हूँ तांतियो आप अगी देखो कि जिस करीगेश है शिवराश सिंग चोहान रोज बड़े पांटार लगा लगा कर लाड़ी बेना जोज़वा की रंडिंग कर रहा है पता है आप लोगों को कि जब लाड़ी बेना जोज़वा का एक बार धाशन देता है तो उसमें आठ करोर कुछा कि शुराजी आपने लाड़ी बेना योद्ना के अंतरगा जो आपने काम किया तो आपने कितना पेशा खर्च किया तो शुराजी खुद ने उतके विभाग में जन से उपर किने मुझे उटला दिया कि हमने 17 कारी कम के 34 करोण रुपे खर्च किया शाए कि पांड़ करता लगाने के माईट लगाने के तोभे लगाने के मन्च को सजाने के 17 कारी क्रोड लगे जाता है यह उटार पर होटा कि और, प्टे आपने पर पहिए तो लगते हैं और ये 8 करोड रुपया मर्ति पुर्देश के ख़जाने नहीं है। इसके लिए वो रोज आपते 500 करोड रुपय का गड़ जाने होते हैं। इतना करोड रुपय जाने हैं। 4,000,000 करोड रुपया पुर्देश में करते हैं। मैं समझता हूँ आओ लुपया लेक। कि मंति तो कमर्दा का भौल चिपो तो कि मंति बनोगे। तब दिलान सी को रुपया मेरे को मति बनाएगे। मैं गाता हूँ नुटबा राहिए। च्रावा आपकें। ते कराव में करते हैं। आपको बता दे कि मध्यप्रदेश के क्वालियर में एनराई कॉलेज मुझूद है। यहां पटवारी भरती परिक्षा का सेंटर पड़ा था। रिजल्ट आया तो पता चला कि टॉप 10 में से 60 टॉपर इसी सेंटर से हैं। यह जानकारी सामने आने के बाद घोटाले के आसंका जताई जाने लगी और मामला राजनीतिक हो गया। अपनी भरतियों के लिए पहली भी बदनाम रहे। वियब सायक परिक्षा मंडल व्यापम का नाम भले ही बदलकर प्रोफेशनल एक्जामिनेशन बोर्ड याने पीई भी किया गया हो। लेकिन गोटाले के मामले सामने आते रहते हैं। ताजा मामला पटवारी भरती से जुड़ा है। ग्वालियर के कथित बीजेपी नेता के कॉलेज में परिक्षा देने वाले अधिकांस आविदकों का मेरिट सूची में नाम आने से हड़कम मच गया है। दिल्चस्प बात तो ये है कि सयुक्त परिक्षा की इतने कठिन पेपर में अन्य परिक्षा कैंदरों के आविदक जहां 140 नमबर नहीं ला पाए। वही कथित तोर पर ग्वालियर के इस परिक्षा कैंदर के आविदकों ने 180 नमबर तक हासिल कर लिए है। तमाम तरह के स्क्रीन सोट सोसल मीडिया में दिख रहे हैं। दावा किया जा रहा है जो आविदक अंग्रेजी में हस्ताक्चर नहीं कर पा रहे हैं। उनकी 160 से अधिक नमबर आए हैं। और ये सभी आविदक ग्वालियर के एक ही परिक्षा कैंदर में परिक्षा देने पहुचे थे। आमा का व्यापम पार्ट दो तो नहीं है।